हेलो दोस्तो मैं हर्मन सिंग भला Learn OpenStack Hindi Part 2 में आपका स्वागत करता हूं आगे आगे बढ़ने से पहले हम OpenStack की इस वन लाइन डेपनेशन को पढ़ लेते हैं OpenStack is a free and open source software platform for cloud computing, mostly deployed as infrastructure as a service, IAAS इस डेपनेशन को समझने के लिए हमें यहाँ दो शब्दों को समझना जरूरी है एक cloud computing क्या है और दूसरा IAAS क्या होता है तो पहला सवाल cloud computing क्या है word cloud computing का origin कहां हुआ ये बात तो clear नहीं है मगर science की भाषा में cloud शब्द का प्रयोग ऐसे किसी भी object के एक बड़े से धेर को जो दूर से देखने में cloud की तरह नजर आता है और छोटे छोटे कण जो मिलकर बड़ा धेर बनाते हैं वहां अक्सर cloud शब्द का प्रयोग किया जाता रहा है मगर हम जिस cloud computing की यहां बात कर रहे हैं वो दरसल internet based cloud computing power के लिए किया जाता है जो की हमें shared processing resources और data जब आपको ज़रुरत हो तब internet के जरिए उपलब्द कर आता है जो हमारे computers और अनुपकरन जैसे की smartphone आदी के काम आता है cloud computing की वज़े से companies अपने actual काम पर focus कर पाती हैं जिस काम में वह निपुण हैं और अब उन्हें इस बात के लिए परिशान नहीं होना पड़ता है कि IT infrastructure maintain कौन करेगा और इसके खर्चे को कैसे maintain करना है cloud computing की वज़े से companies के application कम समय में तयार हो जाते हैं fast चलते हैं और उन्हें manage करना आसान है और उनका maintenance कम हो गया है cloud computing की वज़े से IT companies में fluctuating business demand के करना जो resources को adjust करना पड़ता था वह अब आसान हो गया है बड़े cloud provider अपने data center को efficient बनाने और energy consumption को reduce करने के लिए renewable energy sources का उप्योग कर रहे हैं जिसके करना हमारे environment को भी पायदा मिल रहा है साथ ही साथ cloud provider इस वज़े से services और सस्ते में दे पा रहे हैं cloud computing का एक फायदा है companies अपनी computing powers को अपनी जरूरत के हिसाब से बड़ा या घटा सकती है cloud computing आज के समय में एक ऐसी service या कही एक ऐसी utility हो गई है जो की बहुत ही high demand में है इसकी वज़ा है high computing power service काफी सस्ते में मिल जाती है high performance इसको बढ़ाना या घटाना आसान है इसको access करना आसान है और यह हर समय उपलब्ध है cloud computing service पदान करने के typically तीन मॉडल है आएए सबसे पहले infrastructure as a service के बारे में जानते हैं यह सबसे बुन्यादी service model है इस model के तहट cloud service provider कंज्यूमर को physical computer, virtual machine अथवा दूसरे अन्य resources आफर करते हैं infrastructure as a service में consumer cloud infrastructure को manage या control नहीं करता है उसका control सिर्फ operating system में storage और deployed किये हुए application पर ही होता है अधारन के लिए अगर बात करें तो Amazon EC2 जो AWS की offering के बारे में जानते हैं उन्हें इस बारे में पता होगा और हम जिस topic या session की वीडियो इस वाग देख रहे हैं जी हाँ open stack जिसका प्योग आज के समय में cloud infrastructure as a service की deployment में काफी किया जा रहा है जो की free है और open source भी है P.A.A.S. दूसरा model है platform as a service जिसे अक्सर P.A.A.S. भी कहा जाता है cloud computing के इस service model में service provider एक platform या एक environment developers को परदान करता है ताकि वह अपने application और services को internet के माधियम से बना अधवा test कर सके P.A.S. services cloud में ही hosted होती है और user simply एक web browser के द्वारा इसका इस्तमाल कर सकते है Example AWS, Elastic Beanstalk, Windows Azure, Heroku, Salesforce, Google App Engine, Apache Stratus S.A.A.S. आज की digital दुनिया में software as a service बहुत ही popular service है और software का प्रयोग करने के इस तरीके को लगबख हर user पसंद भी कर रहा है जहां एक और पहले software और उसके license को खरीद के software को device में install करना पड़ता था वहीं S.A.A.S. normally एक subscription based model है जहां software असल में cloud में install होता है मगर जिसको भी उसका उप्योग करना है इंटरनेट के थूँ कुछ फीज दे कर कर सकता है इसके कई फायदे individual user को और बड़े businesses को है S.A.A.S. के कुछ उधारन Office 365, Google Apps, Salesforce, Citrix GoToMeeting, Cisco WebEx और Netflix दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको कैसी लगी OpenStack के बारे में जानने के लिए और इस वीडियो सीरीज की अगली वीडियो देखने के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद